मुझे इन घटनाओं को देखकर Partition के दिन याद आ रहे हैं। This makes me remember the partition days. और मुझे वह भी याद है sixteenth of August 1946, when it was a direct action day, जब डिक्लेयर किया था उस समय। और मैं ये कहता हूं कि 16 अगस्त 1946 जब मैं याद करता हूं, डायरेक्ट एक्शन डे की बात करता हूं, तो मैं उसी के साथ-साथ आज जो दो मई तारीख की दोपहर के बाद घटनाएं घटी हैं, that also is like a खेला होबे डे। वह भी खेला होगा। इसकी तारीख और नंदीग्राम में जो ममता जी ने कहा था और जो आपने अभी इस, अ, स्क्रीन पर भी देखा है, वो खेला होबे डे वह 2 मई बन गया। ये हमको ध्यान में रखना चाहिए। और जिस तरीके से नरसंहार हुआ है, जिस तरीके से ब्रूटल किलिंग्स हुई हैं और जिस तरीके से ममता जी चुप रही हैं पूरे 36 घंटे, 36 आवर्स, एक्टिंग केयरटेकिंग चीफ मिनिस्टर चुप रहे, यह बताता है उनकी इन्वॉल्वमेंट का। Mamata ji silence speaks about her involvement and she starts her third term with her blood on her hands. वह अपनी तीसरी टर्म की शुरुआत उनके हाथ में लगे हुए सने हुए खून के साथ प्रारंभ होती है। ये मेरा चार्ज है। अगर हम इंसिडेंट्स को देखें, I have been to the places, अगर हम इंसिडेंट्स को देखें तो हमारे ध्यान में आता है कि the TMC workers have targeted the BJP grass root level workers. Ground पर काम करने वाले वर्कर्स को अटैक किया गया है। और दूसरा जो फीचर हमको ध्यान में आता है कि उनके परिवारों को अटैक किया गया, उनके परिवारों को अटैक किया गया। Their families have been attacked and specially the target has been women. महिलाएं टारगेट बनी हैं और टारगेट में महिलाओं का मोलेस्टेशन एंड रेप केसेस ये सामने उभर करके आया है। इसीलिए जब चुनाव के प्रचार में हम बोलते थे कि महिलाएं सबसे ज्यादा अनसेफ हैं West Bengal में, तो मैं सच था। हम जनादेश का सम्मान करते हैं, लेकिन सम-, जनादेश से सच्चाई छुप नहीं सकती।
Women have been molested and rape cases have taken place. और उसके साथ साथ लूट की घटना भी हम लोगों को देखने को मिली है। पहले अटैक, टारगेट, फिर फैमिली पर अटैक, फिर विमेन पर अटैक, और विमेन पर अटैक के पश्चात फिर लूट, यह हमको देखने को मिलता है। When I talk about 1946, it was British Raj, और उस समय भी ब्लड बहा था, and the soil of Calcutta and West Bengal वो ब्लड से सना था। और आज भी जब मैं देखता हूं तो red blood of people of Bengal वह हमको दो तारीख के बाद देखने को मिलता है। और इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं कि जहां मैं इसकी भर्त्सना करता हूं, वहीं प्रजातांत्रिक तरीके से इन सब जो कुत्सित विचार हैं, जो जिसको मैं कहूंगा कि इंटॉलरेंस के विचार हैं, असहिष्णुता के विचार हैं, इनको हम नस्तो नाबूद करेंगे, यह मैं आपको बताना चाहता हूं।